जय हिंद दोस्तों, मैं Ransh Agarwal, Bihar police forest. आज का मेरा GK gs का सेट नंबर 26 होगा, तो चलिए शुरू करते हैं। विश्व वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व वन्य जीव दिवस आपका 3 मार्च को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 3 मार्च को। 1 मार्च को हम बताए थे जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे, शून्य भेदभाव दिवस मनाया जाता है। 24 मार्च को टीबी दिवस मनाया जाता है। 4 मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस 4 मार्च को, क्योंकि 4 मार्च 1966 को राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद यानी एनएससी, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की स्थापना हुई थी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है, सूरज के चारों ओर चक्कर लगाने वाले ग्रहों का पथ कैसा होता है? तो सूरज के चारों ओर चक्कर लगाने वाले ग्रहों का पथ अंडाकार होता है, इलिप्टिकल होता है, दीर्घवृत्ताकार होता है। कैसा होता है? दीर्घवृत्ताकार होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है, कालिदास किस शासक के समकालीन थे? कालिदास किस शासक के समकालीन थे? तो कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल के समकालीन थे। ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल के समकालीन थे। कालिदास के अगर हम पुस्तक का बात करें, इनका जो पहली जो कृति थी अभिज्ञान शाकुंतलम, अभिज्ञान शाकुंतलम इन्हीं के द्वारा लिखा गया था, कालिदास के द्वारा। मेघदूत कालिदास के द्वारा लिखा गया था। ठीक है, अच्छा, और अगर हम चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में बात करें तो कालिदास भी थे, बारह मिहिर थे, धन्वंतरी थे, ब्रह्मगुप्ता थे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है, बगदाद किस नदी के किनारे स्थित है? तो बगदाद टिग्रिस नदी के किनारे स्थित है। कौन सी नदी के किनारे? टिग्रिस नदी के किनारे। नील नदी के किनारे आपका क्या बोलते हैं, नील नदी के किनारे ये बसा हुआ है, आ, क्या नाम है इसका, नील नदी के किनारे आ, आ, अरे आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, नील नदी के किनारे एक वो देश है जिसका नाम क्या यार अभी याद आएगा तो बता देंगे। ठीक है, टेम्स है तो लंदन टेम्स नदी के किनारे है, लंदन टेम्स नदी के किनारे है। राइन, राइन नदी के किनारे आपका आ, कौन सा शहर बसा हुआ है? तो राइन नदी के किनारे आपका राइन नदी, राइन नदी कमेंट में बॉक्स में आप बताइएगा जो राइन नदी जो है आ, रोम तो टाइबर नदी के किनारे है। यार ये मेरे नील नदी के किनारे एगो शहर है, देश है जिसका नाम क्या है, आ, वहाँ पे टापू टाइप का है, इस टाइप का। आ, आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, हमको याद नहीं आ रहा है, ठीक है। अगर हम बात करें बगदाद तो आपका टिग्रिस नदी किनारे स्थित है। जर्मनी की राजधानी जो बर्लिन है ये आपका एस्प्री नदी के किनारे स्थित है। पर्थ स्वान नदी के किनारे, रोम टाइबर नदी के किनारे, लंदन टेम्स नदी के किनारे, ठीक है। अच्छा, पेरिस सीन नदी के किनारे, वियना जो है, जो आपका वियना ये आपका डेन्यूब नदी के किनारे है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ ने सबके लिए शिक्षा का लक्ष्य कब रखा था? तो एनसीईआरटी पुस्तक में देखिएगा 2010 लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है? 2010। संयुक्त राष्ट्र संघ ने सबके लिए शिक्षा का लक्ष्य कब तक रखा? 2010 तक ले। आ, आपका पचासीवें संविधान संशोधन 2010 के लिए चौदह वर्ष तक के उम्र के बच्चों के लिए शिक्षा अनिवार्य है, सात से चौदह। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है, the sea of tranquillity, the sea of tranquillity कहाँ स्थित है? मेरा जो क्वेश्चन है the sea of tranquillity, तो the sea of tranquillity चंद्रमा पे है। कहाँ है? चंद्रमा पे है। कहाँ है? चंद्रमा पे, ठीक है। ये आपका पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है चंद्रमा, यानी the sea of tranquillity, एक the sea of tranquillity क्या है? एक शांति सागर है। क्या है? एक शांति सागर है। धूल का मैदान, क्या? धूल का मैदान चंद्रमा पे है। चंद्रमा के अध्ययन को हम लोग सेलेनोलॉजी बोलते हैं, सेलेनोलॉजी। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है, सूरज तारों के जिस परिवार से संबंधित है उसे जाना जाता है। तो सूरज तारों के जिस परिवार से संबंधित है उसको हम लोग सुपरनोवा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सुपरनोवा बोलते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओलंपिक खेलों में भारत द्वारा हॉकी का पहला मेडल कब लाया गया था? तो ओलंपिक खेलों द्वारा भारत के द्वारा सबसे पहला मेडल 1928 में लाया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा चीन से जुड़ी हुई है? तो चीन से जुड़ने वाले जो भारतीय राज्य है सबसे पहले आपका जम्मू कश्मीर हो जाएगा, लद्दाख हो जाएगा, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश।
और अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, तो चीन से जुड़ने वाली जो सीमा है तो उसका हम नाम लिख देते हैं जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, इसी में आ जाएगा लद्दाख, हिमाचल प्रदेश एचपी, उत्तराखंड यूके, सिक्किम, सिक्किम, सिक्किम और क्या हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। तो बोल रहा है इसमें कौन सा जुड़ी हुई है, तो अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अरुणाचल प्रदेश। अगर हम अपने स्थलीय सीमा का बात करें तो सबसे ज़्यादा बांग्लादेश के साथ है। किसके साथ है? बांग्लादेश के साथ, चालीस सौ छियानवे किलोमीटर। और सबसे छोटा अफगानिस्तान के साथ है, मात्र 106 किलोमीटर। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से राष्ट्रपति थे जो all India railway men's federation से संबंधित थे? तो all India railway men's federation से जो संबंधित राष्ट्रपति थे उनका नाम था, उनका नाम क्या था? आप तब तक कमेंट बॉक्स में बताइए। All India railway men's federation से जुड़े हुए जो राष्ट्रपति थे उनका नाम था बीवी गिरी। क्या नाम था? बीवी गिरी। क्या नाम था? बीवी गिरी। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बीवी गिरी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पदार्थ का वह गुण जिसके कारण उसमें विरूपण अस्थायी तौर पे आ जाता है। पदार्थ का वह गुण जिसमें विरूपण उसमें अस्थायी तौर पे आ जाता है उसको क्या बोलते हैं? उसको सुघट्यता बोलते हैं। उसे क्या बोलते हैं? उसको सुघट्यता बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सुघट्यता, सुघट्यता, सुघट्यता बोलते हैं। पदार्थ का वह गुण जिसमें उसमें विरूपण अस्थायी तौर पे आ जाता है उसको सुघट्यता बोलते हैं, याद कर लीजिएगा। ठीक है, भंगुरता का मतलब होता है यह धातुओं का गुण है, मतलब उसको हम किसी चीज थोड़ा सा ऊपर से गिरा या उसको हम लोग मसल दे लो, जैसे कि आपका, अ, राख वगैरह हो गया, अ, सल्फर हो गया, उसको हम लोग ऐसे मसल देते हैं लोग। तन्यता का मतलब, तन्यता का मतलब होता है धातु का ये गुण है, मतलब उसे हम खींच कर लंबा तार बना सकते हैं। आघात वर्धनीयता का मतलब होता है जो उस पर हम हथौड़ा से पीटेंगे, जैसे ये धातु का गुण है, अगर किसी भी स्व-, धातु का जैसे लोहा होगा उस पर हम हथौड़ा से बार करेंगे तो उसमें से क्या आता है, आवाज़ आता है, इसी को आघात वर्धनीयता बोलते हैं। ठीक है, आघात मतलब पीटता, वर्धनीयता मतलब आवाज़ आना। ठीक है, तो दोस्तों अगर मेरा ये प्रैक्टिस सेट अच्छा लगे ना तो हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ओके, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों थोड़ा सा ड्यूटी ज़्यादा रह रहा है जिसकी वजह से हम ज़्यादा वीडियो नहीं बना पाते हैं, लेकिन हम कोशिश करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाने का। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।